hello dosto, Aaj hamne teyar Kiya he 48 वोल्ट का battery rikhsha charger. ये दोस्तों रोटरी वाला charger है, इससे आप एम्पेयर को घटा बढ़ा सकते हैं। दोस्तों इस charger ko banana बहुत aasan है और आप भी इसे घर पर या अपनी शॉप पर तैयार कर सकते हैं। यदि आप बिजली का काम करते हैं या मरम्मत का काम करते हैं तो इसे आसानी से तैयार करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। तो दोस्तों देखते हैं कि कैसे इस charger की फिटिंग लगती है, क्या-क्या सामान इसमें लगता है और कैसे ये तैयार किया जाता है। दोस्तों यदि आप भी इस charger को तैयार करना चाहते हैं तो इस vidio को बिना स्किप किए अंत तक ज़रूर देखें ताकि इस vidio को बनाने की पूरी जानकारी आपको मिल सके। तो vidio को स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों ये बॉडी है जिसमें हम रिक्शा charger बनाएंगे 48 वोल्ट का। आगे इसमें रोटरी लगती है, मीटर लगता है 30 एम्पेयर का और, और बैटरी को चार्ज करने के लिए प्लस माइनस की वायरें निकलती हैं। और पीछे देख सकते हैं दोस्तों एक फ्यूज़ होल्डर लगता है और यहाँ पंखा लगाएंगे हम और एक स्टेप लगाएंगे इनपुट देने के लिए इस charger को। अब सामान देख लेते हैं क्या क्या सामान इसमें लगेगा। दोस्तों सबसे पहले हमें 4 लेग लगाने हैं और 2 स्ट्रिप लगा ली हैं 30 एम्पेयर की। और ये फ्यूज़ होल्डर है, ये फ्यूज़ होल्डर लगाना है दोस्तों। और एक लगानी है डायोड ब्रिज। इसमें दोस्तों डायोड ब्रिज में 6 8 10 के डायोड लगे हुए हैं। और डायोड ब्रिज को ठंडा रखने के लिए एक पंखा लगाना है दोस्तों। इसमें हम जो पंखा लगा रहे हैं दोस्तों 12 वोल्ट का है, अगर आप चाहें तो एसी फैन भी लगा सकते हैं। और ये देख सकते हैं दोस्तों 30 एम्पेयर का ये मीटर है। मीटर हमें अच्छी क्वालिटी का लगाना है दोस्तों, इसलिए BIT का ये मीटर मैं लगा रहा हूँ। अगर लोकल लगाएंगे दोस्तों तो जल जाएगा, इसलिए हमें अच्छी क्वालिटी का मीटर लगाना है। चार्जिंग एम्पेयर को बढ़ाने और घटाने के लिए दोस्तों एक रोटरी लगानी है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों मेरे हाथ में ये रोटरी है 16 एम्पेयर की और इसमें 8 पॉइंट होते हैं और एक पॉइंट जो होता है वो कॉमन होता है जिस पर इनपुट के वोल्टेज दिए जाते हैं। और दोस्तों 2 एलईडी लगाएंगे, एक एलईडी तब जलेगी जब charger बैटरी से कनेक्ट हो जाएगा और दूसरी एलईडी जब जलेगी जब इस charger को मेन दी जाएगी। और दोनों रेजिस्टेंस पर ही अड़सठ के की रेजिस्टेंस हमें लगानी है। और ये है transformer जिसका हम charger बनाएंगे। ये दोस्तों 7 नंबर 3.5 इंची का transformer है और इसमें जो आगे की साइड वायर निकलती है वो 9 वायरें होती हैं, एक न्यूट्रल होती है और बाकी जो 8 होती हैं वो रोटरी पर लगती हैं।
दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको न्यूट्रल वायर की पहचान बता देता हूँ। ये दोस्तों ट्रांसफार्मर के सबसे लास्ट में निकलती है और सिंगल वायर होती है। तो दोस्तों ये न्यूट्रल की वायर है और बाकी इसमें सारी जो वायर निकलती हैं वो डबल होती हैं और जो सबसे पहली वायर होती है वो भी सिंगल होती है। तो दोस्तों ये हमारी पहली टेपिंग है और ये सिंगल है और बाकी ये दूसरी है, ये तीसरी है और ये चौथी वायर है, ये पांचवी है और ये छठी और ये सातवीं और ये लास्ट वाली आठवीं। इस तरह के दोस्तों न्यूट्रल के बाद आठ टिपिंग होती हैं और ये 12 वोल्ट का टीकर है जिससे कि हम पंखा चलाएंगे। तो दोस्तों ट्रांसफार्मर के एक साइड से ये नौ वायरें निकलती हैं और एक टीकर निकलता है और ट्रांसफार्मर के दूसरे साइड से केवल दो वायरें निकलती हैं जो कि एसी करंट निकालती हैं और एसी करंट को डीसी करंट में कन्वर्ट करने के लिए डायोड ब्रिज लगाते हैं जिससे बैटरी को चार्ज करने के लिए डीसी करंट मिल सके। अब दोस्तों इन दोनों वायरों को छील कर तैयार करके इन दोनों वायरों पर ये 30 एम्पेयर की स्ट्रिप लगानी है ताकि इन दोनों वायरों से दो वायरों को कनेक्ट करके डायोड ब्रिज पर सोल्डिंग हो सके। अब दोस्तों इन ट्रांसफार्मर की टेपिंग को छील कर स्लिप चढ़ाकर तैयार कर लेते हैं रोटरी बांधने के लिए। ट्रांसफार्मर तैयार हो चुका है। मैंने इन वायरों को छील लिया है और स्लिप चढ़ाती है और आगे छल्ले बना लिए हैं जिससे कि इन वायरों को रोटरी पर लगा सकें। अब दोस्तों ये आठ वायर हैं और जो न्यूट्रल होता है दोस्तों देख सकते हैं लास्ट वाला ये न्यूट्रल है, न्यूट्रल मैंने हटा दिया है और ट्रांसफार्मर के दूसरे साइड ये मैंने स्ट्रिप लगा दी है। अब यहाँ से दो वायर लेकर हम डायोड ब्रिज पे लगा सकते हैं। दोस्तों ये सिंगल वायर, ये पहली वायर है और ये दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं और ये आठवीं। ये दोस्तों आठ वायर हो गई। अब हम रोटरी ले लेते हैं। रोटरी पर इन वायरों को लाइन से कस देते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से रोटरी हमें रखनी है और ये कॉमन वाला पॉइंट है, इससे पहचान होती है कि पहला पॉइंट कौन सा होता है। ये कॉमन है दोस्तों, तो पहला पॉइंट ये वाला है। तो इसी तरीके से पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, इस तरीके से आठ पॉइंट इस रोटरी के हैं। अब दोस्तों इस पहले वाले पॉइंट पर हमें पहली वाली टिपिंग लगानी है। तो दोस्तों पहली वाली टिपिंग ये है, तो ये पहली वाली टिपिंग हम पहले वाले पॉइंट पर लगा देंगे। अब ये दूसरी पॉइंट है, तो दूसरी पॉइंट पर ये दूसरी वाली टिपिंग लगा देंगे। इसी तरीके से तीसरे वाले पॉइंट पर तीसरी टिपिंग लगानी है और चौथे वाले पॉइंट पर चौथी टिपिंग लगानी है। इस तरीके से हम रोटरी को बांध लेते हैं। और दोस्तों कॉमन वाले पॉइंट से एक ढाई एम एम की वायर हमें निकाल देनी है मेन के लिए। तो दोस्तों देख सकते हैं सारी टिपिंग हमने रोटरी पर लगा दी है और कॉमन वाले पॉइंट से हमने ढाई एम एम की वायर को निकाल दिया है।
दोस्तों, इस कॉमन वाले पॉइंट को डायरेक्ट इनपुट के वोल्टेज दिए जाते हैं। अब दोस्तों देख लेते हैं, ये देख सकते हैं पहली टिपिंग मैंने पहले वाले पॉइंट पर लगाई है और ये दूसरी वाली दूसरे वाले पॉइंट पर लगाई है। इस तरीके से मैंने रोटरी को बांधा है। देख सकते हैं दूसरी टिपिंग है। अब लास्ट वाली मैं दिखा देता हूँ। ये दोस्तों आठवीं टिपिंग और ये मैं दिखा देता हूँ आपको सबसे लास्ट की टिपिंग है। ट्रांसफार्मर लगने के लिए तैयार हो चुका है। अब दोस्तों बाकी सामान भी इस बॉडी में कस लेते हैं। देख सकते हैं दोस्तों फ्यूज होल्डर लगा दिया है मैंने और स्ट्रिप लगा दी है इनपुट के लिए और इस पर निगेटिव पॉजिटिव लगा है। ये दोस्तों इनपुट की स्ट्रिप है, जो निगेटिव पॉजिटिव आगे लिखा है वहाँ से हम वायर को निकालेंगे बैटरी को चार्ज करने के लिए। और ये ट्रांसफार्मर इसमें रख लेते हैं और इसको कस लेते हैं और आगे मीटर को लगा देते हैं। दोस्तों सारा सामान मैंने इस बॉडी में फिट कर दिया है, देख सकते हैं दोस्तों। अब हम इस charger की वायरिंग करेंगे। तो दोस्तों ये ढाई एम की वो वायर निकल के आई है जो हमने रोटरी पर से उठाई है। तो देख सकते हैं ये वो वायर है और ये जो हमने स्टेप लगाई है इनपुट के लिए लगाई है। अब दोस्तों एक वायर हम और लेंगे न्यूट्रल के लिए। यहाँ से वायर लेने के बाद फ्यूज होल्डर से उसे कट कर लेंगे और फिर उस वायर को फ्यूज होल्डर पे से उठाने के बाद ट्रांसफार्मर के न्यूट्रल वाली वायर के साथ जोड़ लेंगे और वहीं से हमें एक वायर उठानी है एलईडी को जलाने के लिए। ये चार्जिंग की एलईडी है, चार्जिंग की एलईडी के ऊपर वाली टांग पर न्यूट्रल की वायर लग जाएगी और अड़सठ के की रेजिस्टेंस पर से एक वायर लेकर हमें रोटरी के कॉमन वाले पॉइंट पर लगा देना है, जिससे इस एलईडी को इनपुट मिल सके और ये जल सके। देख सकते हैं दोस्तों ये वायरिंग हमने कर दी है। न्यूट्रल फेस हमने स्ट्रिप से ली गए हैं। ये न्यूट्रल की वायर है जो हमने फ्यूज से काटी है और ट्रांसफार्मर पर लग चुकी है। और एक वायर हमने एलईडी जलाने के लिए ली है न्यूट्रल की, वो एलईडी के ऊपर वाली टांग पर लगा दी है और दूसरी अड़सठ के की रेजिस्टेंस लगाकर रोटरी के कॉमन वाले पॉइंट पर लगा दिया है।
दोस्तों, इनपुट की वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है, इतनी सी वायरिंग होती है। अब दोस्तों हमें डीसी की वायरिंग करनी है, तो डायोड ब्रिज को मैंने ले लिया है। ये देख सकते हैं जो एक साइड में वाइट कलर का निशान होता है वो प्लस का होता है, तो यहाँ से हमें प्लस की वायर को बाहर निकालना है और दूसरी साइड जो होता है ये माइनस का होता है। माइनस की वायर हमें मीटर पर लगानी है। तो दोस्तों प्लस वाली वायर डायरेक्ट यहाँ से बाहर निकल जाएगी और जो माइनस की वायर है वो पहले इस वाले पॉइंट पर आएगी और उसके बाद यहाँ से बाहर निकल जाएगी। और दोस्तों यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर और इस वाले पॉइंट पर हमें दो वायर लगानी है, वो यहाँ से स्ट्रिप में से लगानी है सिक्स एम एम की, और सिक्स एम एम की वायर ही हमें बाहर तक लेके जानी है। तो दोस्तों यहाँ पर हम इसको कस देंगे। अब दोस्तों एलईडी का कनेक्शन देख लेते हैं। जो ऊपर वाली टांग होती है एलईडी की वो माइनस पर लग जाएगी मीटर के इस वाले पॉइंट पर, और एक वायर उठकर डायरेक्ट प्लस वाले पॉइंट पर लग जाएगी। यहाँ पर आप कहीं भी लगा सकते हैं। दोस्तों डायोड ब्रिज के भी कनेक्शन हो चुके हैं। ये दोस्तों प्लस वाले पॉइंट से हमने लाल वायर को बाहर निकाल दिया है बैटरी को चार्ज करने के लिए। देख सकते हैं सिक्स एम एम की ये दोस्तों ये वायर है और दो वायर हमने यहाँ से उठाई है जो स्ट्रिप में लग जाएंगी। और माइनस के लिए हमने ये काली वायर ली है सिक्स एम एम की और इसमें हमने थिम्बल लगा दिया है और ये थिम्बल इस मीटर के इस वाले पॉइंट पर लग जाएगा और एक वायर पर और थिम्बल लगाया है वो इस वाले पॉइंट पर लग जाएगा और ये वायर बाहर निकल जाएगी बैटरी को चार्ज करने के लिए। अब दोस्तों इस डायोड ब्रिज को पंखे के सामने लगा देते हैं। देख सकते हैं दोस्तों डायोड ब्रिज को मैंने पंखे के सामने कस दिया है ताकि डायोड ब्रिज ठंडी रह सके, और इन दोनों वायरों को मैंने स्ट्रिप में कस दिया है। और डायोड ब्रिज के माइनस की वायर सिक्स एम एम की काली पहले मीटर पर लगी है और फिर बाहर चली गई है, और लाल वायर दोस्तों डायरेक्ट बाहर गई है। दोस्तों इन दोनों वायर को जब बैटरी से कनेक्ट किया जाएगा तब दोस्तों ये एलईडी जलेगी और इसका कनेक्शन भी हमने कर दिया है। माइनस हमने इस मीटर से दिया है और प्लस अड़सठ के की रेजिस्टेंस लगा के हमने डायरेक्ट डायोड बेस से दिया है। अब दोस्तों हम पंखे का कनेक्शन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं काली और लाल इसमें वायर है और ये 12 वोल्ट का पंखा है और इसमें जो 12 वोल्ट का एक टीका डला हुआ है ये एसी वोल्ट निकालता है, पंखा चलाना हमें डीसी, तो इसलिए हम इस पर एक फिल्टर लगाएंगे सौ एम टी तिरसठ वोल्ट का और एक साइड ये दोस्तों माइनस है और दूसरे साइड इसका प्लस है, ये माइनस है। अब हमें दोस्तों एक डायोड लेना है चार हज़ार सात, इसमें भी जो वाइट कलर का निशान होता है प्लस का होता है। डायोड का प्लस और फिल्टर के प्लस को हमें आपस में मिला देना है, तो इसको मैं मिला देता हूँ।
तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने प्लस प्लस दोनों के मिला दिए हैं। अब दोस्तों हमें जो टीकर की वायर हैं दोनों, एक वायर इस पे लगानी है और दूसरी वायर इस पे लगा देनी है। और जो पंखे की प्लस और माइनस की वायर हैं, काली और लाल, वो हमें फ़िल्टर पे लगानी है। तो पंखे की लाल वाली वायर को इस वाली प्लस पे लगा देंगे और पंखे की काली वायर यानी माइनस वाली वायर को माइनस पर लगा देंगे। देख सकते हैं दोस्तों, ट्रांसफार्मर के टीकर पर डायबोर्ड और फ़िल्टर लगाकर पंखे को कनेक्शन दे दिया है। फ़िल्टर के माइनस और प्लस पर पंखे का प्लस और माइनस लग गया है और फ़िल्टर के माइनस और डायोड के माइनस पर ट्रांसफार्मर का टीकर लग गया है। देख सकते हैं दोस्तों, वायरिंग चार्जर की कंप्लीट हो चुकी है, बनकर ये तैयार हो चुका है। काफ़ी आसान इसको तैयार करना है दोस्तों, ज़्यादा इसमें कोई वायरिंग नहीं है। देख सकते हैं बाकी हमने सारे तारों को केबल टाई से बाँध दिया है। अगर दोस्तों आपको ऑटोमेटिक 48 वोल्ट रिक्शा चार्जर बनाना है तो वो भी वीडियो मेरे चैनल पे है, आप वो भी देख सकते हैं। ये चार्जर रोटरी वाला है, इससे आप अपने हिसाब से एम्पेयर को बड़ा घटा सकते हैं। और जो दूसरा ऑटोमेटिक चार्जर होता है दोस्तों, उसमें 18 एम्पेयर 20 एम्पेयर तक सेट रहते हैं। उस चार्जर से आप एम्पेयर को बढ़ा और घटा नहीं सकते। दोस्तों चार्जर तैयार हो चुका है और मैंने इसको 48 वोल्ट से कनेक्ट कर दिया है और मैन की लीड भी स्ट्रिप में कस दी है। अब इसको चेक कर लेते हैं। तो एमसीबी मैंने उठा दिया अब और देख सकते हैं पावर ऑन की एलईडी जल चुकी है। जैसे आप इसको बैटरी से कनेक्ट करेंगे वैसे ही ये एलईडी जल जाएगी। अब बैटरी के वोल्ट चेक कर लेते हैं। तो छियालीस पॉइंट आठ बैटरी के वोल्ट हैं। अब मेन देकर इसकी चार्जिंग को चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं चार्जिंग ऑन की एलईडी जल चुकी है और 12 एम्पियर ये दिखा रहा है। अब डिजिटल मीटर में देख लेते हैं दोस्तों। डिजिटल मीटर में एम्पियर कम दिखाता है, सात एम्पियर ये दिखा रहा है और 55 वोल्ट के करीब बैटरी के वोल्ट हो चुके हैं।
और देख सकते हैं दोस्तों, पंखा भी इसका चल रहा है और ये बाहर के साइड हवा देता है। बैटरी ज़्यादा अच्छी कंडीशन में नहीं है, इसलिए बैटरी के जल्द ही वोल्ट बढ़ रहे हैं। इस समय दोस्तों ये पहले नंबर पर है रोटरी और ये 10 एम्पेयर मीटर दिखा रहा है। अब रोटरी से बढ़ाकर चेक कर लेते हैं। और ये मैंने पूरी 8000 रोटरी घुमा दी और लास्ट 25 एम्पेयर तक हो रहे हैं। इस charger से आप 18 एम्पेयर तक बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से charger तैयार होता है। आप भी इस तरीके से charger तैयार कर सकते हैं।